हेलो दोस्तों, वेलकम टू ग्रेट स्कॉलर्ट्स अकेडमी, मैं हूँ सनी जैन और आज अपने 15 डेज चैलेंज के चैप्टर 6 में, 6 वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ, आज हम कवर करने जा रहे हैं पौवर्टी का टॉपिक, पौवर्टी मतलब गरीबी, गरीबी का मतलब क्या है? गरीबी का मतलब है वो लोग जिने बेसिक दो वक्त की रोटी भी खाने को नहीं मिलती, रहने के लिए जिनके पास घर नहीं, कहने के लिए उनके पास कोई संपत्ती नहीं, कोई प्रोपर्टी नहीं और एक जगा से दूसरी जगा बटकना ही इन लो तर जब आपके चुनाव हो रहे होते हैं तो ये सबसे जादा मुद्द वही पर दिखाई देता है, यहने इलेक्शन में तो आपको सबसे जादा poverty दिखाई देती है देश में उसके बाद दिखाई नहीं देती तो आज हम पढ़ते है पौवर्टी basically है क्या सबसे पहले poverty में हम इस topic में क्या cover करने वाले है सबसे पहले हम पढ़ेंगे what is poverty poverty का मतलब क्या है गरीबी का मतलब क्या है और who are the poor और कौन गरीब होते है कौन से लोगों को हम गरीब कहते है what is poverty line गरीबी रेखा कौन सी होती है trends of poverty in India देश के अंदर किस तरीके का trend चल रहा है याने के लोग जादा गरीब होते जा रहे है या जादा गरीबी रेखा से नीचे कम होते जा रहे है या गरीबी रेखा के ऊपर आते जा रहे है वो हम सब पढ़ेंगे उसके बाद हम कारण पढ़ने वाले हैं कि गरीबी के क्या क्या कारण क्या क्या reason है जिसकी वज़े से हमारे देश में गरीबी जी समस्या जो है वो खतम होकर नहीं दे रही तो यह है आपका causes of poverty और हमने क्या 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 कदम उठाए measure to remove poverty हमने क्या क्या तरीके use कि हम अपने देश से इस गरीबी को खतम कर सके और क्या हम कामियाब हुए और साथ-साथ government ने कौन-कौन से तरीके follow किये जिस से ये गरीबी हट सके तो यह सारे के सारे topic हम इस poverty के chapter में हम complete करेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं what is poverty poverty है क्या and who are the poors और actual में गरीब कोन होते है तो basically poverty is the inability to fulfill the minimum requirements of the life अपनी जरूरत की basic चीजों को पूरा ना कर पाना ही गरीबी है अमीर इनसान तो वो है जो आदी रात को भी कोई चीज मांगे तो उसे मिल जाए गरीब वो है जो दो वक्त की रोटी मांगे और उसे वो भी ना मिले तो the minimum requirements क्या क्या होती है food closing shelter याने के food closing रोटी कपड़ा मकान और आज कल दो चीजे हमने और जोड़ दी that is education and health facilities याने पढ़ाई और अच्छी इलाज भी उसके basic अधिकारों का हिस्सा है तो याने हमारे पास 5 चीजे कौन कौन सी हो गई रोटी कपड़ा मकान उसके बाद education याने पढ़ाई और एक अच्छा इलाज वो है उसकी basic requirement अगर ये चीजे उसकी पूरी नहीं होती तो क्या होगा वो उसे pain होगा उसे suffering होगी उसे tension होगी और वो अच्छे से काम नहीं कर पाएगा इससे उसकी health और उसकी काम करने की शमता भी कम हो जाएगी तो अगर हम गरीबों से काम कराने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा वो म not to be fulfilled, अगर ये basic चीजे पूरी नहीं होती, man undergoes pain and suffering, वो pain और suffer, याने कि वो तनाव से गुजरना, tension से गुजरना शुरू हो जाता है, उससे उसकी health खराब हो जाती है, और उसकी efficiency भी कम हो जाती है, इसके बाद how poors are identified, हम poors को गरीबों को identify कैसे करते हैं, तो सबसे पहले हमारे पास दो तरीके हैं poors को identify करने के, सबसे पहला तरीका है relative poverty और दूसरा तरीका हमारे पास है absolute poverty, पहला तरीका क्या है relative, relative poverty को relative मतलब relation, एक दूसरे की relation में पढ़ेंगे, relative मतलब relation relative मतलब relation हम एक दूसरे के relation में चीजों को पड़ेंगे जैसे मैंने कहा कि अमेरिका के मुकाबले इंडिया गरीब है अमेरिका में facilities जादा है इंडिया में facilities कम है अगर मैं इंडिया के अंदर-अंदर की बात करूँ बिहार में facilities कम है और suppose करो पंजाब में चंदीगड में facilities जादा है तो एक दूसरे के relation में जब हम चीजे पढ़ते हैं that is relative poverty फिर से नाम पर hint लगाएंगे relative मतलब relation तो it refers to poverty across different class region और countries तो जब मैं country को country से compare करता हूँ एक class को class का मतलब क्या एक वर्ग को मैं दूसरे वर्ग से एक caste को दूसरी caste से compare करता हूँ और एक region को से north region को south region से compare करता हूँ और बताता हूँ भई कौन सा area जादा अच्छा है और कौन सा area जो गरीब है तो इन सब चीजों को हम एक दूसरे के relation में study कर रहे हैं that is relative poverty तो the country or class people whose living standard is low जहाँ पर people's का standard of living low होगा वहाँ पर आपका हम उसे कहेंगे poor और जहाँ पर उनका high होगा standard of living वहाँ पर हम उसे कहेंगे higher class या richer class तो कहते हैं the country or class people whose level of living is low is treated as poor और relatively poor in comparison to the country तो अगर मैं USA और इंडिया को compare करूँ तो मैं कहूंगा कि जो हमारी USA है वो richer class है क्योंकि वहाँ पर लोगों का standard of living जादा है और हमारा देश का standard of living थोड़ा सा low है तो इसलिए comparison हम कर सकते हैं तो relative poverty एक दूसरे के relation में absolute poverty absolute poverty का मतलब है एकदम exact figure बता दी भाई exact का मतलब मैं अंदाजा ले लेता हूं से मेरी तनखा 2000 एक रुपा है मैंने poverty line एक गरीबी रेखा decide कर दी कि भाईया 2000 रुपे की अपी गरीबी रेखा है अब अगर इस रेखा से उपर मेरी salary यह वाली line जो है तो मैं non poor मैं गरीब नहीं हूं और मेरी salary 1999 रुपे भी है तो मैं गरीब हूं तो यह line आपको divide कर देगी एक absolute figure देगी कि आपके पास non poor यानि जो लोग गरीब नहीं है और जो लोग गरीब है उसके बीच में से उसे divide कर देगी तो in India the concept of poverty line is used as a measure to absolute poverty तो poverty line को हम क्या करते हैं एक cut off point माल लेते हैं cut off point किस-किस के बीच का poor और non poor के बीच का जो इस line से नीचे वो poor और जो इस line से उपर वो non poor हमने क्या word use किया non poor यानि के वो गरीब नहीं है तो what is poverty line? तो it is a cut off point usually in the terms of per capita expenditure याने वो कितना खर्चा करते हैं हम उसी के हिसाब से हम इस line को बाढ़ देते हैं which is a poor और non poor example मैंने यही लिया कि if per capita expenditure is 2000 रुपीज पर मन्त तो cut off point serving as monthly expenditure जिन लोगों का monthly expenditure 2000 रुपे से नीचे होगा जिन लोगों का खर्चा 2000 रुपे से नीचे होगा हम उसे क्या कहेंगे? पूर कहेंगे न अगर 2000 से नीचे कमा रहा है 2000 से नीचे खर्च कर रहा है तो क्या हो रहा है? पूर है और 2000 से उपर खर्च कर रहा है एक महिने में तो वो क्या है? non poor तो इनी को हम दो नाम और देते हैं, percentage of population below poverty line, जो लोग poverty line से नीचे होते हैं, उनको हम दो चीजे कह देते हैं, HCR head count ratio, याने कि गरीबों के head count कर लेते हैं, या poverty incidence ratio, तो जो लोग poverty line से नीचे हैं, जो गरीबी रेखा से नीचे, याने जो लोग गरीब हैं, उन्हें हम दो नाम ओर दे सकते हैं, कि head count ratio, और poverty incidence ratio, तो कई बार हमारे exam में question पूछ लेता है, what is head count ratio, या what is poverty incidence ratio, तो मुझे याद रखना पड़ता है, और जादा कुछ भी नहीं, इसके बाद trend of poverty की बात हमने करी थी, तो जब 1960-61 की बात करें, तो 17 करोड लोग हमारे poverty line से नीचे थे, जो हमार population का 34% था, 93-94 में अगर हम हालात देखें, तो 32 करोड देखो, अगर quantity की बात करें, numbers की बात करें, तो भाईया 17 करोड से 32 करोड याने population double हो गई, अगर गरीबों की संख्या की बात करें, लेकिन अगर हम बात ये भी करें, कि population का हिस्सा देखें, तो सिरफ 2% population ही बढ़ी, त तो 36% of the population living below poverty line, लेकिन 1999 और 2000 में, देखो, 1991 के बाद हमारे पास liberalization policies, LPG policies आ चुकी थी, तो थोड़ा-थोड़ा हमारे रिकवर करना शुरू करा, लेकिन अभी भी हमारे पास 26 करोड पीपल, 26 करोड पीपल जो थे, वो अभी भी गरीबी रेखा गे नीचे थे, तो 26% of the population, य 200 करोड की population है, तो उसका 26 करोड population, याने वन फोर्थ हिस्सा अभी भी गरीब था, तो यही वो बात यहां पर कहने की कोशिश कर रहा है, कि अभी भी हमारे देश में गरीबी हद से जादा थी, और ये गरीबी ही हमारे backwardness का, हमारे देश को पीछे डखेलने का कारण थी, तो इसके बाद क्या पढ़ा, हमने क्या observe किया थोड़ा सा और deeply study करेंगे, the percentage of poverty line is different in different states, अलग-अलग state के अंदर अलग-अलग आपकी poverty line और गरीबी देखने को मिली, कुछ states के अंदर गरीब बहुत जादा थे, और कुछ state के अंदर गरीब बहुत कम थे, तो it is report to be highest in UP, बिहार ओडिशा, चतिसगर, जार्खन, मनिपूर, असाम और मध्या परदेश, तो इन state के अंदर गरीबी बहुत जादा थी, बहुत जादा लोग poverty line के नीचे थे, गरीबी रेखा के नीचे थे, nearly 29.4%, UP के अंदर 29%, बिहार के अंदर 33%, ओडिशा के अंदर 32% के आसपस, 31% मध्या परदेश में, ये सारे लोग आपके poverty line से नीचे थे, तो देखो कितनी गरीबी आपके देश में देखने को मिल रही थी, इन 4-5 श्टेटों में, और उसके बाद पंजाब में, देखो पंजाब में only 8.3% population जो थी, वो poverty line से नीचे थी, तो इसलिए पंजाब की बात करें, तो वहाँ पर लोग जो थे, वो थोड़े से जादा काम कर रहे थे, और बाखी इन स्टेटों के अंदर लोगों को गरीबी जादा फेस करनी पड़ रही थे, इसके बाद क्या-क्या कारण थे आपकी poverty के, गरीबी के, सबसे पहले low level of national product, या low level of national production, या low level of GDP भी हम इसे कह सक होते हैं, याने के हमारे देश के अंदर production इतनी कम थी, कि आप basic लोगों को job नहीं दे पा रहे थे, नोकरिया नहीं दे पा रहे थे, तो याने के factory होती, तो employment होती, employment होती, तो नोकरिया का मतलब क्या है, वो अपने basic जरूरतों को पूरा कर पाते, तो low level of national product का मतलब क्या हु हुआ, low level of national product का सीधा सीधा मतलब हुआ, कि आपके देश में factory नहीं थी, industries नहीं थी, employment कम थी, और employment कम होने के कारण ही, आपके पास GDP कम थी, और लोगों को आप नोकरिया नहीं दे पा रहे थे, तो गरीबी बढ़ती जा रही थी, low rate of growth, तरक की उस तेजी से नहीं हो रही थ चाहिए, suppose करो भई, पांत साल पहले, 100 industries लगी हुई थी, तो 10-5 साल बाद भी, वो वीचारी 200-200 हो जाती थी, लेकिन वो हो जानी चाहिए थी, अगर चाइना जैसी तरक्की हम करते, तो हम वो 10 गुना, 20 गुना हो जानी चाहिए थी, वो वीचारी 2 गुना, 3 गुना हो पात रहे थे, एक्चुल में employment तो हम बढ़ा ही नहीं पा रहे थे, heavy pressure of population ये सबसे बड़ी समस्या है हमारे देश की, कैसे heavy pressure है भई, population के ऊपर, कैसे तेजी से बढ़ रही है population, चाइना ने कम से कम 25 साल पहले, one child policy निकाल दी, हमारा देश आज भी, हम दो, हमारे दो को follow नहीं कर तो हमारा जो population है वो इस तेजी से बढ़ती जारी है, कि हम थोड़े time में world की number one population वाला देश बन जाएंगे और world की सबसे बेकार resources वाला देश होगा, population सबसे जादा होगी लेकिन हमारे पस resources सबसे कम, facility सबसे कम होगी, क्यों, क्योंकि गरीबी भी उसी तेजी से बढ़ेगी तो इसलिए population को रोकना बहुत जरूरी है, inflationary spiral महगाई जादा होती जारी है, क्यों, demand जादा हो रही है, supply कम हो रही है, factory कम है, लोगों की जरूरत जादा है, तो क्या हो गया, महगाई बढ़ती जारी है, महगाई बढ़ती जारी है, तो गरीब और मरता जारा है, उसे basic क्रोनिक का मतलब है लंबे समय से बेरोजगारी चलती आ रही है बिचारा गरीब मरता जा रहा है मरता जा रहा है मरता जा रहा है उधार ले ले लेता है वो कहीं से तो उसकी बाद भी लंबे समय से वह जो अनेंप्लोयमेंट चलती आ रही है हम उसे चाकर भी दूर नहीं कर प पकड़ा देते हैं तो ये सारी समस्या भी आपको गरीब करने के लिए जरूरी है Capital Deficiency Capital Deficiency का मतलब है लोगों के पास पुंजी नहीं है पुंजी नहीं है तो वो अपना कोई छोटा मुटा बिजनस नहीं खोल सकते छोटा मुटा बिजनस नहीं खोल सकते तो उन्हें पैसे नहीं मिलेंगे तो सबसे बड़ी समस्या क्या वो बिचारे गरीब रहेंगे उसके बाद चलो माल लिया कि Capital है भी लेकिन हमारे याँ पर Lack of Able or Efficient Entrepreneur नहीं है ये सबसे बड़ी बात अभी मोदी साब ने एक बरका था कि भीया ब्रेड पकोडे लगाओ समोसे चाए बेचो लेकिन कुछ तो करो खुद के लिए भी क्या हम ही सब नोक्रिया देंगे अरे मेरे भाई एक बात सिंपल सी समझो न आज आप कभी भी एक समोसे वाले की एक स्पोस करो छोले कुल्चे वाले की income को calculate कर लोगे तो आपका mind खराब हो जेगा कि वो इतने पैसे कमा सकता है कि जितना एक बंदा जोब करके नहीं कमा सकता लेकिन हमें क्या लगता है हमें लगता है कि हम जो है ना हम जो है वो चाय समोच से क्यों लगाए हमने पढ़ाई इतनी कर ली कि हम ये चीज क्यों करें तो lack of able और efficient entrepreneurs हमारे यहाँ पर business man की बहुत कमी है लोगों का mindset नहीं है उन्हें लगता है कि एक factory लगाने के लिए 10, 15, 20, 25, 50 लाख रुपे की जरूरत पड़ती है लेकिन हकीकत यह है कि factories जो है वो mind से लगती है और धीरे-धीरे करके बड़ी होती है अगर McDonald's की बात करूँ तो उसने एक ठेले से burger बेचना शुरू किया था आज भी radio इतनी लगती है लेकिन यूँ सोचके देखो ना कि McDonald's का मालिक कहां पोच गया और आस बाकी सारे burger वाले कहां रह जाते तो यह lack of able और efficient entrepreneur सी तो है जिनका mind ही नहीं चलता तो वो गरीब रह जाते और lack of infrastructure माल लिया कि हमारे देश में infrastructure भी नहीं है जो आपको sport कर पाए facilities, roadways, railways आपके पास communication यह अभी तक उस level पर develop नहीं हो पाया जिसकी वज़े से आप गरीबी को दूर कर पाओ तो इसके बाद measures to remove poverty हम क्या-क्या काम कर सकते हैं जिससे आपकी poverty को गरीबी को दूर कर सकें सबसे पहले भाईया अपनी production बढ़ाओ production बढ़ाने के लिए industries लगानी पड़ेगी industries लगानी पड़ेगी that means क्या कि आपको आपको नहीं नहीं factory लगाओगी तो job मिलेगी, job मिलेगी तो standard of living बढ़ेगा combating poverty through improving distribution of income ये बहुत important point है सरकार इस पर follow भी करती है 5 लाग से नीचे आप कमारे हो तो आपको tax free आपको कोई income tax नहीं देना होता 5 लाग से उपर आपको tax देना होता है तो लोग या सरकार क्या कोशिश करती है कि गरीबों को पैसा ज़ादा बचे और हम अमीरों से taxes ले ले तो combating poverty through income distribution fiscal और legislative measures का मतलब है कानूनी कारवाई करें या government tax के हिसाब से calculate करें और लोगों की मदद करें combating poverty through population control जन संख्या को नियंतरन करने में सबसे ज़ादा आपको जरूरत है क्यूं? क्यूंकि अगर population तेजी से बढ़ती रहेगी population बहुत तेजी से enhance करेगी तो क्या होगा? उसके बाद आपके resources हमेशा कम रह जेंगे suppose करो मैंने 10 लाख नोकरिया generate करी इस accounting year में लेकिन population एक करोड से बढ़ गई तो क्या मेरी population या, sorry क्या मेरी income क्या मेरी job को develop करने का या job को बढ़ाने का कोई फाइदा हुआ जब population 10 कुना बढ़ गई तो 10 लाख नोकरिया तो waste होगी न तो इसलिए और other measures और भी measures देख सकते हैं जैसे हम agriculture को develop करने की कोशिश कर सकते हैं अपना देश क्रिसी प्रधान देश है अगर हम agriculture को develop करेंगे तो क्या होगा लोगों को ज़ादा income मिलेगी और वो गरीब नहीं रहेंगे stability in price level अगर हम चीजों की कीमतों को बढ़ने से रोक लेंगे तो महंगाई को control कर लेंगे महंगाई को control कर लेंगे तो लोग अपनी जरूरतों को असानी से पूरा कर पाएंगे labor intensive technique यूज करें capital intensive technique यूज ना करें मजदूरों को से ज़ादा काम कराएं मशीनों से नहीं तो मजदूरों को नोकरी ज़ादा मिलेगी और नोकरी मिलेगी तो उनकी गरीबी दूर होगी उसके बाद provision for minimum needs of the poor minimum needs का मतलब हमें ऐसे provision ऐसे कानून बनाने चाहिए जिसके अंदर लोगों को basic needs मिले ही मिले रोटी कपड़ा मकान, health, education मिले ही मिले special focus on backward reason तो अगला point कहता है कि हमें backward reason पर focus करना चाहिए गरीब इलाकों पर focus करना चाहिए वहाँ तक basic सुविदाएं पहुचानी चाहिए opportunities for self employment लोगों को self employment generate करने के लिए लोगों को entrepreneur बनाने के लिए भी हमें focus करना चाहिए खुद का business खोलने के लिए भी motivate करना चाहिए और effective public distribution system effective public distribution system का मतलब है आपको लोगों तक समान पहुचाने के लिए जो राशन डीपो होते है उटको सही से effectively manage करना चाहिए कि गरीबों तक वो समान पहुचे बीच में कई black marketing ना हो जाए बीच में वो कई समान का गपला ना हो जाए तो public distribution system भी effective होना चाहिए अब सरकार कुछ अपने काम करती है जिससे वो unemployment को दूर कर सके बेरोजगारी को दूर कर सके तो लिखता है measure adopted by the government to remove poverty poverty को गरीबी को अटाने के लिए unemployment को अटाने के लिए सरकार कुछ योजना चलाती है poverty elevation program चलाती है तो अब इन programs की ना मैंने detail नहीं दी क्यों नहीं दी क्योंकि मैं आपको इसका तरीका बताऊंगा कि किस तरीके से मुझे याद करना है अब देखो स्वन जेनती gram स्वरोजगार योजना पहली हमारी योजना है gram gram का मतलब है गाओ स्वरोजगार का मतलब है खुद जोइनरेट करना अपने रोजगार को तो वो क्या कह रहा है यहाँ पर self employment की बात कर रहा है तो जब भी मैं इस योजना को explain करूँगा तो क्या लिखूँगा इस योजना में कि इस योजना ने मुझे self employment या self sufficiency के लिए काम करना सिखाया तो यही है इस चीज का basic objective दूसरी हमारे elevation program क्या है national rural livelihood livelihood का मतलब है आजीवी का आपकी basic salary mission तो यहाँ पर आपको basic नोकरी provide करी जाए आपको basic salary दी जाए ताकि आप अपनी जरूरतों को पूरा कर सको तीसरी योजना कहती है संपूर्ण संपूर्ण से हमें कुछ नहीं संपूर्ण का मतलब है 100% ग्रामीन मतलब गाउं में जितने भी लोग हैं जितने भी लोग काम कर सकते हैं उन सब को नोकरिया देना ही इसका objective है तो नाम से ही पता लग रहे हैं संपूर्ण का मतलब 100% ग्रामीन का मतलब गाउं में रोजगार योजना याने रोजगार देने की योजना प्रधान मंतरी ग्राम उदय योजना ग्राम उदय का मतलब गाउं को उदय करना गाउं को डेवलप करना गाउं डेवलप कैसे होगा भाया रोड, रेलवेज, ब्रीजीज आपके पास पानी, सैनिटेशन, हेल्थ, आपका एजूकेशन ये सारी चीज़े उन गाउं में पोचा दूँगा अपने आप ग्राम का उदय हो गया न तो यही सारी चीज़े मुझे यहां पर यहां तर रखनी है उसके बाद स्वन जनती, शहरी शहरी का मतलब क्या आर्बन एरियास को डेवलप करने की बात कर रहा है तो यहां पर यह कह रहा है कि भईया जो लोग गाउं में रहते थे उनको तो हमने पिछे नोकरियां दे दी शहर में भी हमने रोजगार योजना चलाई तो शहर के लोगों को भी employment देने की कोशिश हमें याँ पर की गई शिक्स प्रोग्राम कहता है minimum needs program तो minimum needs हमने क्या पड़ी रोटी कपड़ा मकान, उसके बाद education और health तो यह सारी चीज़ें उन्हें पोचाने की कोशिश की गई तो यह सारी के सारी योजनाए government ने develop की और हम ताकि इन सब की वज़े से हम गरीबी को हटा सके तो यह सारे हिंट थे जिनकी वज़े से मुझे इन योजनाओं को याद करने में help मिलेगी ओके, आज के लिए इतना ही और अगर आपको कोई और योजना समझ नहीं हो, तो आप हमें चैट में कमेंट कर सकते हैं थेंक यू